जब इससे टकराएगा तो ये इसको प्रेस करेगा, तो फिर ये आगे भागेगा। फिर जब ये इससे टकराए तो कह रहा है कि ये मिनिमम दूरी कितनी होनी चाहिए ताकि इसकी स्पीड एग्जैक्टली वही हो जाए जो इसकी स्पीड है। अगर ये सेंटर ऑफ मास रेस्ट पे होता ना तो फिर ऐसे मोशन करता, सेंटर ऑफ मास के भागने की वजह से ऐसे मोशन कर रहा है। तो हम सेंटर ऑफ मास के फ्रेम पे जाएँगे। स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में था इनिशियली, जब ये इससे टक्कर मारेगा तो टक्कर मारने के तुरंत बाद भी स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में, उसके बाद टाइम के साथ ये स्प्रिंग कंप्रेस होगी, जब कंप्रेस होगी तो इसको आगे की ओर धक्का मारेगी, इसकी स्पीड जीरो हो जाएगी ग्राउंड फ्रेम में, क्योंकि अगर इधर वी बाई टू हुई तो ये वी बाई टू जब इसमें ऐड करोगे तो ये वी बाई टू, ये वी बाई टू जीरो बन गई ना ग्राउंड फ्रेम में, और ग्राउंड फ्रेम में अगर ये जीरो बन गई तो इससे टकराते समय एनर्जी शेयर नहीं कर पाएगी। और ये क्वेश्चन आज का क्वेश्चन नंबर छठा है, और ये आज का एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है, और इसको हम लोग रखेंगे करीब 80% के लेवल पे। 80 क्या, इसको हम रखते हैं। तो देखिए बच्चों, ये आज का क्वेश्चन नंबर 6 है और ये एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है और इसको मैं रखूंगा 90% के लेवल पे। ये jee advanced का 90% लेवल का क्वेश्चन है और ये क्या अच्छा क्वेश्चन है। एक बार इस क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। Two perfectly, two perfectly elastic identical ball of mass m, elastic by spring of spring constant K, ये स्प्रिंग कांस्टेंट K है, so that dumbbell like system is found to form. ये डंबल टाइप दिख रहा है, डंबल जो ऐसे नहीं उठाते, ऐसे डंबल उठाया जाता है इस तरीके से। Arrest slippery horizontal surface, all the friction forces can be neglected. Third ball identical to the one making up dumbbell approaches the coaxially dumbbell from the left side with the velocity v. ये v स्पीड से आके टकराता है इससे। Fourth ball identical to other, ये fourth ball lays coaxially rightward the dumbbell. L is the minimum distance between the dumbbell and the rightmost ball. इसके और इसके बीच में L मिनिमम डिस्टेंस है। For which the final velocity of latter will, latter का मतलब यहाँ पे ना फोर्थ है, अभी मैं चेंज कर लेना चाहता हूँ, लाइटर बॉल इसको लिखेंगे ज़्यादा बेटर वर्ड यहाँ पे, लाइटर्स बॉल, लाइटर बॉल मतलब फोर्थ बॉल की बात कर रहा है, फोर्थ।
Velocity of the lightest ball will be exactly the same as the initial velocity v of the leftmost ball, जबकि ये डेटा गिवन है। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि ये सारे के सारे आइडेंटिकल बॉल हैं, सारे कोलिजन इलास्टिक है, यहीं पे देखो इलास्टिक लिखा हुआ है, two perfectly elastic identical ball, मतलब यहाँ पे कोलिजन इलास्टिक होगा, कैटेगरी के लॉसेस नहीं होंगे। तो ये भी स्पीड से टकरा के इससे टकराता है, जब इससे टकराएगा तो ये इसको प्रेस करेगा तो फिर ये आगे भागेगा, फिर जब ये इससे टकराए तो कह रहा है कि ये मिनिमम दूरी कितनी होनी चाहिए ताकि इसकी स्पीड एग्जैक्टली वही हो जाए जो इसकी स्पीड है। देखो वेलोसिटी भी हो जाए, जबकि इनिशियली वो पहले वाला बॉल भी स्पीड से आ रहा था, भी स्पीड से आ रहा था और अंतिम वाले की स्पीड भी हो जाए, तो बताइए मिनिमम दूरी कितनी होनी चाहिए। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए समझते हैं। सबसे पहले जब ये इलास्टिकली टकराएगा तो क्या होगा, जब ये बॉल इसी से टकराएगा तो इलास्टिक टक्कर हो रहा है, ये जो स्प्रिंग है, ये जो स्प्रिंग, ये एक नॉन इम्पल्सिव फोर्स देगा, तो अगर ये नॉन इम्पल्सिव फोर्स देता है तो इसके रहने और नहीं रहने का असर कोलिजन पर नहीं पड़ेगा। दैट मीन जब ये इसे से टकराएगा तो ये वेलोसिटी एक्सचेंज करेगा, एक्सचेंज करेगा क्योंकि मासेस सेम है, क्योंकि मासेस सेम है, कोलिजन इलास्टिक है, वेलोसिटी एक्सचेंज हो जाएगी। फिर ये रेस्ट पे आ गया, ये दोनों ही बॉल भागेंगे। अब कंडीशन ये हो गया कि ये जो बॉल है स्प्रिंग के साथ, ये वाला बॉल, ये वाला बॉल की स्पीड भी हो गई, इसकी स्पीड अभी जीरो है, इसकी स्पीड जीरो है, और एक बॉल यहाँ पर रखा हुआ है आइडेंटिकल बॉल, तो कह रहा है कि ये दूरी एल की मिनिमम वैल्यू कितनी हो ताकि जब ये इससे टकराए तो इसको भी वही स्पीड मिले जो ये भी है। ये तो आपको एक बात समझ में आ जाएगी। देखिएगा अगर ये दोनों आइडेंटिकल बॉल हैं, आइडेंटिकल बॉल है, तो जब इससे टक्कर मारेगा ना, जब इससे टक्कर मारेगा तो इसकी स्पीड भी हो गई। इसका मतलब कि जिस वक्त ये इससे टक्कर मारने वाला होगा, ये अभी रेस्ट पे यहाँ पे पड़ा हुआ, और ये बॉल इसके ठीक सामने आ जाए और ये बॉल यहाँ पर आ जाए ऐसे। अब इससे टक्कर मारने के पहले, इस फोर्थ बॉल से टक्कर मारने से पहले अगर इसकी स्पीड भी एग्जैक्ट भी होती, एग्जैक्ट भी होती और तो इससे ये टक्कर मारता तो फिर वेलोसिटी एक्सचेंज हो जाती, इलास्टिक कोलिजन में एक्सचेंज हो जाती। इसका मतलब ये है कि अगर इन बॉल का मास बराबर है, बॉल का मास बराबर, तो इस पोजीशन पे स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में, स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में, स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में था इनिशियली, जब इससे टक्कर मारेगा तो टक्कर मारने के तुरंत बाद भी स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में, उसके बाद टाइम के साथ ये स्प्रिंग कंप्रेस्ड होगी, जब कंप्रेस होगी तो इसको आगे की ओर धक्का मारेगी तो फिर ये आगे की ओर जाएगा।
तो अगर इस सिस्टम यहाँ की एनर्जी और यहाँ की एनर्जी बैलेंस करा दो, बैलेंस करा दो, तो ये भी नेचुरल, अगर इसकी स्पीड भी है तो इसकी स्पीड भी तभी होगी जब ये दोबारा नेचुरल लेंथ में आएगा। एनर्जी कंजर्वेशन, भाई kinetic energy half M V square plus इसकी काइनेटिक जीरो प्लस पोटेंशियल जीरो बराबर इसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो, इसकी kinetic energy half M V square, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी भी जीरो होनी चाहिए। तो समझ गए होगे मैं क्या बोल रहा हूँ। तो इस सिस्टम की एनर्जी और इस सिस्टम की एनर्जी अगर बराबर हो रही है, ठीक है, तो उस केस में अगर इसकी स्पीड भी इसकी स्पीड के बराबर है, तो अगर ये नेचुरल लेंथ पे है तो इसको भी नेचुरल लेंथ पे आना पड़ेगा। इसका मतलब कि इस ये इनिशियल कंडीशन है, ये इनिशियल कंडीशन है और ये फाइनल कंडीशन है, फाइनल। तो इस इंस्टेंट से इस इंस्टेंट तक आते समय, आते समय इस आगे वाले बॉल को कितना दूरी तय करना है, एल दूरी तय करना है। आगे वाले बॉल को एल दूरी तय करना है और आगे वाले बॉल को ही एल दूरी नहीं करना है। अगर ये नेचुरल लेंथ में है और ये भी नेचुरल लेंथ में है, मतलब अगर ये एक सेंटीमीटर की दूरी, ये मान लो ये नेचुरल लेंथ की दूरी एक मीटर है, ये भी एक मीटर होनी चाहिए। इसका मतलब कि अगर इसने एल दूरी तय कर दिया तो इसने भी एल दूरी तय किया, पीछे वाले ने भी एल दूरी तय किया। ये पहले इतनी दूरी थी और बाद में इतनी दूरी रह गई। इसका मतलब जितना दूरी आगे वाले ने तय किया उतना दूरी पीछे वाले ने तय किया। जब आगे वाले ने भी वही दूरी तय किया, पीछे वाले ने भी वही दूरी तय किया, इस पूरे सिस्टम का जो सेंटर ऑफ मास है वो भी वही दूरी तय करेगा। भाई एक पार्टिकल एक पार्टिकल ये ऐसे आ गया। अगर ये दूरी एक मीटर तय करता है, ये भी एक मीटर तय करता है, तो दोनों का सेंटर का दोनों का सेंटर ऑफ मास कितना दूरी तय करेगा, वो भी एक ही मीटर की दूरी तय करेगा। बात समझ रहे हो ना क्या कह रहा हूँ? इसका मतलब मैं कहूंगा कि displacement of centre of mass must be equal to L. अब सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकालते हैं। सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी होगी m into zero plus m into v and divided by m plus m that is two m, की वैल्यू हो गई we by two. इसका मतलब इस सिस्टम का जो सेंटर ऑफ मास है वो we by two की स्पीड से आगे की ओर जा रहा है और हमेशा कांस्टेंट स्पीड से ही आगे की ओर जाएगा, कांस्टेंट स्पीड से ही आगे की ओर जाएगा। द रीजन इज क्लियर, इसके सिस्टम पे कोई भी फोर्सेस काम नहीं कर रहा है। एक सेकेंड, ओके, तो देखो, तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी हमेशा कांस्टेंट रहेगी क्योंकि नेट फोर्स जीरो है। तो कितना टाइम लगेगा मोशन में, तो जो टाइम लगेगा वो सेंटर ऑफ मास ने एल दूरी तय किया, वेलोसिटी कांस्टेंट रहना है, तो लगेगा L upon V by two. इतना इतना टाइम लगने वाला है इस कोलिजन में। इतना अगर इतने ही टाइम में अगर ये ब्लॉक एल दूरी तय कर लिया, इतने टाइम में ये ब्लॉक एल दूरी तय कर लिया, तो इससे टकरा जाएगा। तो अभी हम सोचते हैं, फिर एल मिनिमम पे आएंगे कि एल मिनिमम क्या कहने की कोशिश कर रहा है। तो देखना ये जो ब्लॉक का मोशन है ना, वो ये स्प्रिंग अब ऐसे प्रेस करेगी, ये इधर भागेगा और ये भी इधर भागेगा, तो इस ब्लॉक का मोशन ना ऐसे होगा, ऐसे ऐसे, मतलब ये एक ऑसिलेटरी मोशन है, ऐसे ऑसिलेटरी मोशन, बट आगे की ओर भाग रहा है, एक ऑसिलेटरी मोशन ऐसे जो कि आगे भाग रहा है। तो सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में ये ऐसे जब परफॉर्म करेगा, सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में, क्योंकि अगर ये सेंटर ऑफ मास रेस्ट पे होता ना तो फिर ऐसे मोशन करता, सेंटर ऑफ मास के भागने की वजह से ऐसे मोशन कर रहा है। तो हम सेंटर ऑफ मास के फ्रेम पे जाएँगे। अगर मैं इस सिस्टम के सेंटर ऑफ मास के फ्रेम पे जाऊँ तो फिर मुझे एक क्वेश्चन कैसा दिखेगा, देखना। अगर मैं सेंटर ऑफ मास के फ्रेम पे चला जाऊँ जिसकी वेलोसिटी we by two है, तो ये ऐसा है। तो अगर मैं सेंटर ऑफ मास पे बैठ जाऊँ, सी एम पे बैठ जाऊँ, तो सेंटर ऑफ मास आ गया रेस्ट पे, देखते रहना, सेंटर ऑफ मास आ गया रेस्ट पे, सेंटर ऑफ मास आ गया रेस्ट पे। तो ये इनिशियली रेस्ट पे था, तो ये velocity V by two centre of mass का आगे को है ना, तो ये we by two जो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी आगे को है वो उल्टा होके इसको ऐसे मिलेगा, तो ये बनेगा we by two, और ये जो we by two है वो उल्टा होके ऐसे मिलेगा, तो इस पे हो जाएगा we by two, इस पे होगा we by two. तो सेंटर ऑफ मास आ गया रेस्ट पे, तो सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में क्या होगा, ऐसे ऑसिलेट होगा, ऐसे ऑसिलेट करेगा सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में। तो मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइएगा, और हाँ, इस वाले ब्लॉक की स्पीड भी भी होनी चाहिए ग्राउंड फ्रेम में, मतलब इसकी स्पीड ग्राउंड फ्रेम में we by two होनी चाहिए, we by two. तो इसकी speed V by two ground frame में होने के लिए इसको नेचुरल लेंथ में आना था, नेचुरल लेंथ में आना है, ये भी नेचुरल लेंथ, तो यहाँ भी नेचुरल लेंथ था, तो ये स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में था, ये नेचुरल लेंथ। अच्छा, सेंटर ऑफ मास एक इनर्शियल फ्रेम है, सेंटर ऑफ मास एक इनर्शियल फ्रेम है, उस फ्रेम में इस वाले ब्लॉक पे नेट फोर्स जीरो है, that means ये इसका मीन पोजीशन है। जब स्प्रिंग नेचुरल लेंथ में है तो इस, इस ब्लॉक पे नेट फोर्स कितना है, जीरो, के एक्स, एक्स जीरो है, फोर्स जीरो, तो मीन पोजीशन, ये मीन पोजीशन है, और मीन पोजीशन पे इसकी वेलोसिटी we by two इधर है, और वापिस जब नेचुरल लेंथ में आएगा तभी टक्कर मारेगा, तभी टक्कर मारेगा। इसका मतलब कि ये जो है ये मीन है, तो फिर ऐसे जाएगा एक्सट्रीम पे, और वापिस इस मीन पे जब आएगा तो उसकी वेलोसिटी इधर हो गई। तो अगर मैं इसके मोशन को इस तरह से जज करूं कि ऐसे गया फिर ऐसे आया, ऐसे, तो जब यहां पे आएगा तो उस समय इसकी वेलोसिटी इधर होगी कितनी, we by two, और दोबारा ये मीन पे आ गया, मतलब स्प्रिंग नेचुरल लेंथ पे आ गई।
ये जितना we by two इधर उतना we by, लेकिन ये V by two centre of mass के फ्रेम में है और सेंटर ऑफ मास की जो वेलोसिटी है वो कितनी है, we by two है, वो भी we by two है। तो सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में इसकी we by two और सेंटर ऑफ खुद we by two, तो ग्राउंड फ्रेम में इसकी स्पीड कितनी हो जाएगी, ग्राउंड फ्रेम में इसकी स्पीड भी हो जाएगी, क्योंकि ये रिलेटिव वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में, तो ये इसको उठा के ऐसे ऐड कर दो, इसको उठा के जब ऐसे ऐड करोगे तो भी हो जाएगी। ये तो ग्राउंड फ्रेम में बन गया। इसका मतलब अब फिर देखो यही कंडीशन आ गया, that means ये जो ब्लॉक है वो मीन से एक्सट्रीम पे जाए और एक्सट्रीम से दोबारा जब मीन पे आएगा तो ये भी स्पीड गेन करेगी, तो ये भी स्पीड गेन करेगी। और, और ये टाइम कितना होता है, ये टाइम होता है टी बाई टू। देखो मीन से एक्सट्रीम, एक्सट्रीम से मीन, टी बाई टू। तो ये जो टाइम टी आया है, time T two L upon V, ये टू एल अपान भी जो आया, ये टी बाई टू भी हो सकता है, तभी भी भी गेन करेगा। एक टाइम और है जब भी गेन करेगा, इधर भी बाई टू, इधर मतलब ये सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में, सेंटर ऑफ मास के फ्रेम में we by two दोबारा कब आएगा, ये ऐसे गया, फिर ऐसे, ये ऐसे जाए, फिर ऐसे आए, फिर ऐसे जाए, फिर ऐसे आए, फिर ऐसे, फिर ऐसे, अब, अब आएगा, क्योंकि इधर लाना है ना, ये ऐसे फिर ऐसे, अब आ गया T by two time, T by two, फिर ये, और जब यहाँ पर आएगा तो फिर इधर we by two आएगा, इधर we by two आ गया, तब फिर इसकी स्पीड जीरो हो जाएगी ग्राउंड फ्रेम में, क्योंकि अगर इधर we by two हुई तो ये we by two जब इसमें ऐड करोगे तो ये we by two, ये we by two zero बन गई ना ग्राउंड फ्रेम में, और ग्राउंड फ्रेम में अगर ये जीरो बन गई तो इससे टकराते समय एनर्जी शेयर नहीं कर पाएगी, तो we speed again lateral वाला पार्टिकल गेन नहीं कर पाएगा। इसका मतलब कि जो अगला टाइम पॉसिबल है, जो दोबारा वो इस भी को गेन करेगा, वो ये, ये टी बाई टू ऐसे T by, T by two, और फिर उसके बाद एक चक्कर ये पूरा, अब फिर गेन करेगा, तो T by two plus T होना चाहिए, तो टी बाई टू ये वाला टाइम, और उसके बाद दोबारा एक चक्कर ऐसे ऐसे ऐसे, अब ये ऐसे तो टी मिल गया और ये टी बाई टू। समझ गए होगे यार मैं क्या बोल रहा हूँ, कुछ तो यूज करो दिमाग को। तो ये ऐसे था टी बाई टू, फिर टी बाई टू, टी हो गया, फिर टी बाई टू आ गया थ्री टी बाई टू, ये total three T by two होना चाहिए। तो जो अगला टाइम आएगा वो थ्री टी बाई टू होना चाहिए। द सिमिलरली अगला time five two by T होना चाहिए, एक्सेट्रा। ये पॉसिबल टाइम है जिस टाइम पे अगर ये, ये वाला ब्लॉक यहाँ पहुंचता है तो इसकी ग्राउंड स्पीड ग्राउंड फ्रेम में भी मिलेगी, तो फिर इससे टक्कर के बाद इसको भी मिल जाएगी और हमारा आंसर जस्टिफाई हो जाएगा। तो ये टू एल अपान भी ये सब होना चाहिए। इस एल की मिनिमम वैल्यू कितनी होगी, एल की मिनिमम वैल्यू इस टाइम पे होगी कि इस टाइम पे कि इस टाइम पे, ऑफ कोर्स इस पे होगी। तो एल का अगर मिन निकालना है तो टू एल मिन अपान भी ये बराबर होना चाहिए टी अपान टू का। इससे कोई पूछे एल मीन कितना आएगा, तो एल मीन जो आएगा आपका इसको इधर भेज दीजिए, ये बनेगा भी टी अपान फोर।
V T upon four. अब टी निकालना बाकी है। अच्छा जो टी है वो है two pi root mu by K. इस तरह के सिस्टम का दो ब्लॉक होता है ना, ऐसे करके छोड़ते हैं, ऐसे ऑसिलेट करता है तो म्यू बाई के बनता है। तो म्यू म्यू बाई के होता है formula, K is spring constant. अभी बनेगा टू पाई, और म्यू कितना बनेगा, M one M two upon M one plus M two, तो M one M two upon M one plus M two, ये बन जाएगा आपका एम बाई टू, ये हो गया एम अपान टू के, ये बन गया टाइम पीरियड। अब इसमें ना वैल्यू प्लेस कर लेते हैं। तो उन्हें मास दिया है आठ के जी, के दिया है वन, मास आठ, तो ये बनेगा मास टी बराबर क्या आएगा, टू पाई रूट मास दिया है एट और ये है टू के, के वन दिया है, तो ये चार दो, ये फोर पाई बन गया, फोर पाई। यहाँ पर लिखेंगे हम लोग भी, भी की वैल्यू उन्होंने क्वेश्चन के अंदर कितनी दी है, फोर अपान पाई दी है, तो भी की वैल्यू फोर अपान पाई है, तो भी है four upon pi into four into T, और टी किसके बराबर है, फोर पाई के, तो फोर पाई से फोर पाई कट गया और यहाँ से एल मीन की वैल्यू आ गई four metre, and this is answer. तो आपने देखा ये जो क्वेश्चन है आज का, ये रियल में आज का बहुत ही, अ, अच्छा क्वेश्चन है, एक डिफिकल्ट क्वेश्चन में से एक है।